नमस्कार छात्रों, मैं शशांक शुक्ला, हिंदी विभाग, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय से आप सभी का स्वागत करता हूँ। छात्रों बी ए एच एल दो सौ एक की प्रथम इकाई पद्य साहित्य की सैद्धांतिकी पर मैं आज आपसे चर्चा करूँगा। हमारी आज की बातचीत का विषय कविता और साहित्य से जुड़ी होगी। आपने साहित्य पढ़ा होगा, कविता पढ़ी होगी, कहानी पढ़ी होगी, लेकिन उसकी मूल विशेषता क्या होती है, Kavita Kya Hai, साहित्य क्या है, इन बुनियादी प्रश्नों पर आज मैं आपसे बात करने जा रहा हूँ। छात्रों, आपने कविताएँ बहुत सी पढ़ी होंगी, लेकिन क्या आपने ये जाना कि Kavita Kya Hai, या कविता की वो कौन सी विशेषता है जो उसे अन्य सामाजिक अनुशासनों से या समाज के अन्य विषयों से या समाजशास्त्र के अन्य विषयों से अलग करती है, या कविता ही साहित्य के अन्य रूपों यानी गद्य से किस प्रकार से भिन्न हो जाती है, वो कौन सी वजहें हैं, कौन सी विशेषताएँ हैं जिसके आधार पर कविता दूसरी विधाओं से अलग हो जाती है। कविता को जब परिभाषित करते हुए जब बात होती है तो सबसे पहले भारतीय काव्यशास्त्र की या संस्कृत काव्यशास्त्र की कुछ पंक्तियाँ सहज रूप से स्मरण आती हैं जब कविता को परिभाषित करने का प्रयास किया गया था। यानी कविता और साहित्य की बुनियादी सरोकारों में जब ये बात आती है तब साहित्य क्या है और Kavita Kya Hai, इसे एक ढंग से समझने का प्रयास आपको करना चाहिए या करना ज़्यादा श्रेयस्कर होगा। साहित्य को परिभाषित करते हुए पहली परिभाषा आचार्य भामह ने दी और उन्होंने कहा कि शब्दार्थो सहितो काव्यम, शब्द और अर्थ का सहित भाव ही काव्य है। अब ये प्रश्न ये है कि शब्द और अर्थ का सहित भाव क्या है, यानी जिसमें शब्द और अर्थ का उचित तालमेल या उचित संतुलन हो। आचार्य कुंतक ने इसे एक तुला के उदाहरण के रूप में समझाने का प्रयास किया और उन्होंने कहा कि एक तुला के जैसे दो पलड़े होते हैं, दोनों के बीच जब संतुलन की स्थिति पैदा होती है तभी बिक्री के लिए वस्तुएँ तैयार होती हैं। उसी प्रकार से जब शब्द और अर्थ साहित्य के दो अलग-अलग रूप हैं, उनके बीच जब संतुलन की स्थिति पैदा हो तब साहित्य की स्थिति होती है। और साहित्य को जब शाब्दिक रूप में हम समझने का प्रयास करें तो उसमें भी समाज के हित को धारण करने वाली विधा ही साहित्य है। प्रश्न ये था कि समाज के हित को धारण करने वाली विधा आ, क्या मनोविज्ञान नहीं है, क्या इतिहास नहीं है, क्या समाजशास्त्र नहीं है, या दूसरी जो सामाजिक अनुशासन है वो क्या समाज का हित उनमें नहीं है?
इसे खास ढंग से या किसी खास संदर्भों से आपको समझने का प्रयास करना होगा। साहित्य जब हम कहते हैं तो केवल समाज का हित नहीं होता, बल्कि समाज के हित को भावनात्मक रूप से धारण करने का जो अनुशासन है वो साहित्य है। इसे कुछ और परिभाषाओं के माध्यम से हम समझने का प्रयास करेंगे और अपनी बातचीत को मैं कुछ और परिभाषाओं के आधार पर आपके सामने रखने का प्रयास करूँगा। तो जैसे साहित्य की एक सबसे प्राचीन परिभाषाओं पर बात हमने की, आचार्य भामह की परिभाषा पर बात की, साहित्य की जो दूसरी परिभाषा आई हमारे सामने वो भी बहुत महत्वपूर्ण थी, जैसे आचार्य मम्मट की परिभाषा तददोषो शब्दार्थो सगुणावन अलंकृति पुनः क्वापी। उन्होंने साहित्य को परिभाषित करते हुए कहा कि ऐसा काव्य रूप ही साहित्य है जिसमें गुण हो, दोष न हो और उसमें अलंकार हो और अलंकारों के अतिरिक्त भी कोई ऐसी चीज हो जो उसे साहित्य बनाती है। यानी अलंकारों के अतिरिक्त ऐसा कौन सा, कौन सी चीज है जो जो उसे साहित्य बनाती है? तो मम्मट का ध्येय एक तरह से ध्वनि या व्यंजना की ओर था, यानी साहित्य एक ऐसी विधा है या ऐसा काव्य रूप है या ऐसा अनुशासन है जिसमें पाठक या जिसमें समाज या जिसमें मनुष्य उसे गुण से युक्त करे या उसे श्रेष्ठ बनाए या उसे भावयुक्त करे, उस, वो काव्य दोष उसमें ना हो, उसमें कोई दोष ना हो, बल्कि उसे गुण उसमें हो और उसे रसयुक्त करे। ये एक परिभाषा आचार्य मम्मट की थी। इसी क्रम में जो तीसरी परिभाषा थी आचार्य विश्वनाथ की, उन्होंने कहा कि रसयुक्त वाक्य ही काव्य है। यानी रसयुक्त वाक्य को का सौंदर्य को परिभाषित करते हुए, कविता को परिभाषित करते हुए आचार्य विश्वनाथ ने रस को ही काव्य के पर्याय के रूप में व्यवहरित किया या व्यवहार किया। अब प्रश्न यह है कि रस, आप जानते हैं कि उस समय भारतीय काव्यशास्त्र में काव्य की आत्मा क्या है, यानी ध्वनि है, अलंकार है, रीति है, वक्रोक्ति है, रस है, औचित्य है। इसको लेकर एक लंबा विवाद रहा कि आखिर में काव्य क्या है और उसकी मूल व्यंजना क्या है, उसकी मूल आत्मा क्या है। तो उसी क्रम में एक रस की मूल आत्मा या साहित्य की मूल आत्मा क्या है, तो विश्वनाथ मूल रूप से रसवादी आचार्य थे, यानी कविता के संदर्भ में ये मानते थे कि कविता का मूल स्वरूप रस युक्त होना है, रसयुक्त वाक्य ही काव्य है। ऐसा विश्वनाथ इसलिए कहते हैं क्योंकि वो मानते थे कि अंततः पाठक ऐसी साहित्य को, ऐसी कविता को पढ़कर जिसमें पाठक का चित्त रमे, विगलित हो, उसे आस्वाद प्राप्त हो, यानी रूखी सूखी कोई अगर कविता पढ़ेगा जिसमें उसे रस न हो ये इस बात को थोड़े और दूसरे ढंग से भी हम आगे समझने का प्रयास करेंगे। अभी प्राथमिक स्तर पे ऐसी कविता जिसको पढ़कर पाठक का हृदय द्रवित हो, उसे वो रससिक्त कर सके, वो विश्वनाथ के अनुसार वो काव्य है या कविता है। इसी क्रम में जो संस्कृत काव्यशास्त्र की एक चौथी परिभाषा जो बड़ी महत्वपूर्ण रही, Kavita Kya Hai कि खोज के संदर्भ में, वो थी पंडित राज जगन्नाथ की परिभाषा, रमणीयार्थ प्रतिपादक शब्द काव्यम। रमणीय अर्थ का प्रतिपादन करने वाली कविता, यानी रमणीय अर्थ का प्रतिपादन करने वाले शब्द ही काव्य हैं या कविता है। अब प्रश्न ये था कि रमणीय का यहाँ तात्पर्य क्या है? पंडित राज जगन्नाथ शाहजहां के दरबार के कवि थे, आचार्य थे। रमणीय का अर्थ होता है सामान्य रूप में रमणीय का अर्थ स्त्री के संदर्भ से लिया जाता है, यानी स्त्री के समान या लालित्यपूर्ण वचन ही कविता है या साहित्य है। अब प्रश्न ये था कि लालित्य क्या इतना अनिवार्य है कविता के लिए? क्या बिना लालित्य के कविता नहीं हो सकती? और ये प्रश्न इसलिए भी है क्योंकि शुरू में जब संस्कृत आचार्य अपनी बात को कविता के संदर्भ में कह रहे थे, साहित्य के संदर्भ में जब वो समझाने का प्रयत्न कर रहे थे, तब उनके सामने जो उस समय का समाज का जो सौंदर्य था, या उस समय के समाज का जो सत्य था, या उस समय के समाज की जो अपनी गति थी, वो इन्हीं बिंबों से, इन्हीं उपागमों से, या इन्हीं सामाजिक सत्यों के आधार पर विकसित हो सकता था। इसलिए जब पंडित राज जगन्नाथ की परिभाषा दे रहे थे कि रमणीयार्थ प्रतिपादक का शब्द काव्यम, तो उनके सामने समाज का वही अर्थ था, वही सत्य था जिसके आधार पर अपनी बात को स्थापित करने का प्रयास कर रहे थे। इसी क्रम में आधुनिक काल में साहित्य को देखने की वही दृष्टि नहीं रही जो मध्यकाल में थी या प्राचीन कविता में थी, क्योंकि समाज बदला, समाज के साथ ही समाज की बुनियादी अवधारणाएँ बदली, पाठकीय दृष्टि बदली और समाज के साथ ही साहित्य और पाठक के रिश्ते भी बदले। और जब समाज के साथ पाठक के रिश्ते बदले, तब निश्चित रूप से साहित्य और कविता की जो खोज है या कविता की को देखने की जो हमारी दृष्टि है, उसमें भी बड़ा व्यापक रूप में बदलाव होता है। वो व्यापक रूप आधुनिकता से समवेत होकर हमारे सामने आता है, यानी कविता को देखने की जो प्राचीन या मध्यकालीन दृष्टि थी, अब उसका किंचित बड़ा विस्तार हमारे सामने प्रस्तुत होता है। इसी क्रम में कुछ और परिभाषाएँ जो बड़ी महत्वपूर्ण परिभाषाएँ हैं, उन पे बात करने का प्रयास हम करेंगे और उसके माध्यम से Kavita Kya Hai इस गंतव्य तक पहुँचने का भी प्रयास करेंगे। इसी क्रम में आचार्य रामचंद्र शुक्ल की एक परिभाषा जो बड़ी महत्वपूर्ण और बहुत चर्चित रही हिंदी में, आचार्य रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि जिस प्रकार से आत्मा की मुक्तावस्था होती है, उसी प्रकार हृदय की मुक्तावस्था भी होती है।
आत्मा की मुक्तावस्था ज्ञान दशा कहलाती है और हृदय की मुक्तावस्था रस दशा कहलाती है। हृदय की मुक्ति के विधान के लिए मनुष्य की वाणी जो विधान करती आई है या हृदय की मुक्ति के लिए मनुष्य की वाणी जो विधान करती आई है, उसे कविता कहते हैं। ये कविता की एक बड़ी लोकप्रिय या बड़ी प्रामाणिक या बड़ी सटीक परिभाषा के रूप में इसे आ, माना जाता है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल हिंदी के बड़े आलोचक थे और स्वाभाविक रूप से उनकी जो परिभाषा है साहित्य को देखने की, खासतौर से कविता को देखने की, वो अपने ढंग से महत्वपूर्ण है। यानी इस परिभाषा में उन्होंने ज्ञान दशा और साहित्य दशा या रस दशा को अलग अलग रूप में परिभाषित करने का प्रयास किया। मूल रूप से हम मानते हैं, ज्ञान के अर्थ में हम मानते हैं कि जो हमारी ज्ञान दशा होती है और हमारी रस दशा होती है वो बहुत अलग नहीं होती। हमारी रस दशा तभी संपन्न होती है जब हमारे अंदर ज्ञान की प्रक्रिया भी सम्मिलित होती है। लेकिन उन्होंने अनुशासन के स्तर पर अध्यात्म को, रामचंद्र शुक्ल ही अध्यात्म को साहित्य से भिन्न मानते थे या उसकी धरातल उसका भिन्न मानते थे। कारण यह है कि अध्यात्म में एक तटस्थता होती है, एक सामान्य जीवन के भावों के आरोह अवरोह से भिन्न धरातल होता है। लेकिन रस, कविता, साहित्य के भावों का, हृदय का आलोड़न होता है, उद्विग्नता होती है उसमें। अध्यात्म की दृष्टि से उद्विग्नता बहुत अच्छी स्थिति नहीं है या बहुत काम्य स्थिति नहीं है, लेकिन साहित्य की दृष्टि से, कविता की दृष्टि से मनुष्य के यही भाव, सुख दुख, उनका आलोड़न विलोड़न, हास परिहास, टूटन पीड़ा, उत्साह उल्लास, ये साहित्य की दृष्टि से ये हमारे लिए बड़े महत्वपूर्ण या हमारे लिए बड़े काम में मनोविकार हैं, लेकिन अध्यात्म की दृष्टि से नहीं है। तो रामचंद्र शुक्ल जी स्पष्ट रूप से ये मानते थे कि जो आध्यात्मिक सत्य है या अध्यात्म के जो धरातल हैं वो कविता के स्तर पर, भाव के स्तर पर वही नहीं होते। इसलिए उन्होंने स्पष्ट रूप से ज्ञान दशा और रस दशा दो भिन्न कोटियां कर दी। तो रस दशा क्या हो सकती है और मनुष्य की मुक्ति कहाँ से हो सकती है, मनुष्य का हृदय बद्ध कैसे हो सकता है? हम जानते हैं कि मनुष्य का जो जीवन होता है तमाम तरह के अपने संस्कारों से, वो कुछ संस्कार उसको पारिवारिक मिलते हैं, सामाजिक मिलते हैं, राष्ट्र से मिलते हैं, अपनी संस्कृति से मिलते हैं, अपनी जाति विशेषताओं से मिलते हैं। ढेर सारे संस्कारों से वो अर्जन करता रहता है। इस अर्जन के पश्चात वो समाज की जो अपनी बद्धताएं हैं उनसे भी कहीं न कहीं बद्धता रहता है या वो प्रभाव भी उसके हृदय पर बदते रहते हैं। लेकिन हम जानते हैं कि जब कविता या मनुष्य का हृदय भाव के स्तर पर तो तब संपन्न होता है जब समाज की जटिलताएं, समाज के छोटे-छोटे रूप, उनसे अपने को मुक्त करने का प्रयास करे।
और जब तक इनसे मुक्ति नहीं हो सकती, तब तक उसका हृदय साहित्य को समझने की दृष्टि से, साहित्य के बुनियादी स्वरूप को समझने की दृष्टि से अपने को अक्षम पाता है बार बार अक्षम पाता है। इसीलिए वो कहते हैं कि मनुष्य की मुक्ति तो तभी संभव है जब उसकी हृदय की मुक्ति हो, और हृदय की मुक्ति का विधान कविता के माध्यम से ही संभव हो सकता है, क्योंकि कविता मनुष्य को सामान्य जीवन के राग विरागों से ऊपर उठा देती है और ऊपर उठाकर उसे एक लोक सामान्य भावभूमि पर प्रतिष्ठित कर देती है। और ये लोक भावभूमि पर प्रतिष्ठित हो जाना ही कविता के समझने की बुनियादी शर्त है। यदि हम लोक की भावभूमि पर अपने को नहीं पा पा रहे हैं, लोक सामान्य की भावभूमि पर अपने को नहीं प्रस्तुत पा रहे हैं, तो शायद हम कविता को समझने की बुनियादी शर्तों से भी दूर होते जाएँगे। इसलिए रामचंद्र शुक्ल की ये परिभाषा कि हृदय की मुक्ति के विधान के लिए मनुष्य की वाणी जो कर्म करती आई उसे कविता कहते हैं, अपने ढंग से बड़ी महत्वपूर्ण है और हमारे लिए बहुत ही अपने ढंग से बहुत महत्वपूर्ण परिभाषा है। इसी क्रम में जयशंकर प्रसाद की परिभाषा की Kavita Kya Hai इसे स्पष्ट करते हुए उन्होंने कहा कि कविता आत्मा की संकल्पनात्मक अनुभूति है। अब आत्मा की संकल्पनात्मक अनुभूति का तात्पर्य था। अब देखिए शुक्ल जी की परिभाषा को आपने देखा और प्रसाद की परिभाषाओं परिभाषा को आप देख रहे हैं, तो दोनों में थोड़ा सा आपको विरोधाभास दिखेगा। शुक्ल जी आत्मा की मुक्तावस्था के लिए ज्ञान दशा मांग रहे हैं और हृदय की मुक्तावस्था के लिए रस दशा, लेकिन प्रसाद जी आत्मा की संकल्पनात्मक अनुभूति को कविता का विषय बता रहे हैं। एक द्वैत आपको द्वंद्व या विरोधाभास दोनों बड़े आलोचकों में, कवियों में देखने को मिल रहा है। आत्मा की संकल्पनात्मक अनुभूति ही कविता की ओर ले जाती है, ऐसा प्रसाद, क्योंकि प्रसाद खुद आध्यात्मिक दृष्टि से साहित्य को देखना पसंद करते थे या साहित्य की बुनियादी या श्रेष्ठ रूप हुए आध्यात्मिक संपन्नता को मानते थे। यानी ऐसा साहित्य जिसमें आत्मा की उज्ज्वलता हो, श्रेष्ठता हो, वो साहित्य की बुनियादी शर्तों से युक्त करता है। छायावाद के ही एक महत्वपूर्ण कवि हैं पंत, जिन्होंने कहा कि कविता परिपूर्ण क्षणों की वाणी है। परिपूर्ण क्षण तब आते हैं हमारे जीवन में जब मनुष्य अपने स्वार्थों से ऊपर उठकर, अपने राग द्वेषों से ऊपर उठकर अपने हृदय और चित्त को एक ऊपरी धरातल पर ले जाता है, क्योंकि सामान्य रूप से मनुष्य तो उन्हीं राग द्वेषों से अपने को बद्ध पाता है। तो पंत की परिभाषा एक तरह से प्रसाद और रामचंद्र शुक्ल की परिभाषा के बीच सामंजस्य का काम करती है। उसमें आत्मा भी है और उसमें हृदय भी है, दोनों। ये परिभाषा के स्तर पे हालाँकि देखें तो ये अतिव्याप्ति दोष से ग्रस्त आप इसे पा सकते हैं, लेकिन संतुलन की दृष्टि से देखें तो इसमें प्रसाद की परिभाषा और रामचंद्र शुक्ल की परिभाषा दोनों समाविष्ट होती दिखती है। इसी क्रम में एक आधुनिक ढंग का चिंतन मुक्तिबोध और धूमिल ने किया है, जिन्होंने कविता को समझाते हुए अपनी बात को रखा है और बड़े महत्वपूर्ण ढंग से, जो समाज के यथार्थ को व्यक्त करती हुई बातें भी इनकी परिभाषाओं से आपको देखने को मिल सकती हैं। जैसे मुक्तिबोध ने कहा कि कविता जनचरित्री है। अब जनचरित्री है का तात्पर्य यह है कि कविता हम उसे ही कहेंगे जिसमें जनता का चरित्र स्पष्ट रूप से प्रतिबिंबित हो। जनता का चरित्र क्या होता है? जनता का चरित्र का तात्पर्य यह है कि जनता के अपने व्यक्तित्व, उसकी अपनी आशा, आकांक्षाएँ, संभावनाएँ, प्रतिबद्धताएँ, मूल्य अगर उस कविता में नहीं है तो वो शायद जनचरित्र नहीं है। यानी मुक्तिबोध स्पष्ट रूप से मानते थे कि कविता के दो रूप होते हैं, एक सत्ता केंद्रित कविता और एक जन केंद्रित कविता। और स्पष्ट रूप से उन्होंने कहा कि कविता का वो रूप जनपक्षधरता का रूप होना चाहिए। यानी इस इस परिभाषा में एक तरह से साहित्य के उद्देश्य या साहित्य के मूल्य भी अपने आप में छिपे हुए हैं और कविता की अपने कर्म भी छिपे हुए हैं। तो ये मुक्तिबोध की परिभाषा आधुनिक दृष्टि से, प्रगतिशील दृष्टि से महत्वपूर्ण है और हमारे लिए काम में है। इसी प्रकार से धूमिल की जो परिभाषा है कि कविता भाषा में आदमी होने की तमीज है, यानी कविता भाषा में आदमी होने की तमीज है। कविता वो है जो हमको भाषा के माध्यम से आदमियत का पाठ पढ़ाती है, सिखाती है। अब आदमियत का पाठ होने का मतलब यह है कि वही जो गालिब कहता है कि सबसे मुश्किल है मनुष्य का इंसान होना, तो पूरा जो साहित्य है, पूरी जो कविता है, उसकी जो खोज है या उसकी जो अपनी यात्रा है, वो मनुष्य के हृदय के माध्यम से उसकी वैचारिक या सभ्यता की ओर ले जाती हुई एक दिग्दर्शिका है जो मनुष्य को ज़्यादा बेहतर मनुष्य बनाने की खोज का काम करती है। तो छात्रों, ये जो कुछ परिभाषाएँ थी हिंदी की, वो साहित्य की सैद्धांतिकी या कविता की सैद्धांतिकी को समझने की दृष्टि से बड़ी महत्वपूर्ण है। आपकी बी एच एल दो सौ एक की प्रथम इकाई पद्य साहित्य की सैद्धांतिकी के क्रम में ये कुछ परिभाषाएँ थीं। हालाँकि कुछ परिभाषाएँ पश्चिम की भी हैं, जिस पर मैं अपने अगले व्याख्यान में चर्चा करूँगा। और इन परिभाषाओं के आधार पर आपको कविता और दूसरे अनुशासन यानी समाज विज्ञान के अनुशासन, कविता और गद्य के अनुशासन के पार्थक्य और उनमें भेद, इनमें थोड़ा सा अंतर स्पष्ट करने की ओर हम थोड़ा उन्मुख होंगे, आगे बढ़ेंगे। और इन परिभाषाओं के आधार पर आप समाज को, साहित्य को, कविता को बेहतर ढंग से देखने की दृष्टि प्राप्त कर सकेंगे। तो हमारी आज की बातचीत यहीं पर समाप्त होती है। आपने इस व्याख्यान को सुना, आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले व्याख्यान में। नमस्कार।